नमस्कार दोस्तों, दोस्ते योगांडा दुनिया का एक ऐसा देश है जिसे गोरिलाओ का देश भी कहा जा सकता है और यहाँ पे रहने वाले इस प्रजाति की गोरिलाओ की संख्या आज के दिनों में इस पूरे दुनिया में सिर्फ साथ सो ही बची है तो आज मैं बताने वाला हूँ योगांडा के बारे में कुछ ऐसी बातें जो आपको काफी अस्चरिय चकित कर सकती है दोस्तों योगांडा केनिया के पास में इस्थित एक छोटा सा देश है जिसे इसकी खुपसूर्ती के वज़े से अफरीका का रत्न भी कहा जाता है एक बात शाहद आपको हैरांग कर दे कि आज तक यहां की सरकार किसी भी फूड को नैस्नल फ्रावर नहीं बना पाई है योगांडा में आप अगर एक पेड काटते हैं तो इसके बदले आपको तीन नया पेड लगाना होता है योगांडा की महिलाई किसी को बुलाने के दोरान बोल कर बुलाने के बदले सीटीो के जैसे सब्द का इस्तिमाल करती हैं योगांडा का एक चर्च को दुनिया का सबसे छोटा गिर्जागर माना जाता है जहां पर एक साथ सिर्फ तीन लोग ही सवचल तरीके से खड़े हो सकते हैं योगांडा की राजधानी कमपाला शहर है जिसे पूर्वी अफ्रीका के सबसे अच्छे शहरों में से माना जाता है योगांडा काफी गरीब देश है और यहां की एक बड़ी आवादी दिन में 70 रुपए से भी कम कमाते हैं और यहां का जयातर इंकम खेती के द्वारा आता है गरीब होने के बावजूद यहां के जयातर लोग बहुत ही खुसाल तरीके से अपनी जिंदिगी बिताते हैं योगांडा की महिलाएं बच्चे पैदा करने में काफी मात्रा में शक्षम होती हैं और यहां की लगवग हर महिलाएं कम से कम 6 बच्चे का जन्म देती हैं योगांडा में लड़कियों की शादी बहुत ही कम उम्म्र में हो जाती हैं यही कारण है के यहां की काफी सारी महिलाएं रोक का शिकार होती हैं योगांडा में पढ़ने वाले लगवग 85% बच्चे साथ भी तेप पास नहीं कर पाते हैं अफ्रीका की सबसे मशूर नदी नील का जन योगांडा के धर्ती से ही हुआ है योगांडा के लोग बाइसेकल चलाना काफी पसंद करते हैं योगांडा की लगवग 84% आबादी इसाही धर्म को मानती है और यहां का दूसरा बड़ा धर्म इसलाम है जो कुल आबादी का लगवग 14% है योगांडा में कुल 30 से ज्यादा भाषाएं बोली जाती है लेकिन यहां की राष्टिय भाषा इंगलिस को बनाया गया योगांडा में चलने वाली करेंसी शेलिंग है और भारत का एक रुपया योगांडा का 56 सेलिंग होता है तो दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें और बिल बटन पर क्लिक करें